क्लास सबसे पहले हम इसमें टे की आधी चकल में ट्रैसिंग करेंगे यहां से पैंसिल को मूफ किया आपने डॉट के साथ साथ ठीके और इसके बाद हमने तोई की ट्रैसिंग करनी है छोटी सी तोई की और यहां से आपने ट्रन किया इसको जी यह आपकी चोटी तोई की ट्रैसिंग होगी ठीके और आप हम कलर करेंगे सबसे पहले हमारे पस क्या है टाट टोपी टाट टमाटर तो क्लास आपने वैसे देखा होगा टमाटर में कौन सा कलर होता है रेड तो टमाटर में हम करेंगे रेड कलर ठीके आपके बहुत अच् आप में एरेज भी कर सकते हैं, ठीके, पिलक्व आइसा ऐसा करेंगे, लेकिन कोईची करें के आउट ना हो, बहुत अच्छा सा कलर करें आप लेकिई आपकी क्तिने अच्छा सा कलर करें तिमय के चुस्ताया करना है, आपिक जी, और आपने यहां से इसको मूफ किया कौन सी पिक्चर में हम कलर कर रहे हैं टमाटर टमाटर में रेड कलर होता है या उर्दू में हम उसको लाल रंग कहेंगे ठीक है और हम पढ़ें टा टमाटर देके ओपर छोटी सीतों जी किलाज देखें रेड कलर कम्प्लीट हो गया हमारा अब हम अब जो उपर हैं यहां पर हम लोग करेंगे ग्रीन कलर ग्रीन या हरा रंग आपने देखा होगा टमाटर तो उसमें उपर जो लीव होते हैं इसके या टहनी होती है तो वो ग्रीन कलर की होती है ठीक है यह है ग्रीन या हरा रंग ठीक है बहुत प्यारा सा कलर करना है स्लो स्ल को करेंगे तो आपका कलर आउट नहीं होगा अभी आप लोग छोटे हैं अगर आपका कलर आउट हो जाए तो इसको इरेज भी कर सकते हैं ठीक है कोशिश करें कि आप किसी बड़े के पास बैठ कर अपना काम करें ठीक है ममा के पास या किसी बड़े के पास ताके वह आपको ठीक जी नेक्स्ट हमारे पसुत है ताटोपी डी कर रही ह Sans कर रही हूं तो आप प्रस ऌर्द यह उसको यह हैं प्रसुत चाहें तो आपको कलर पसंद बिर आ हो कलर सकतें पुस्ष बच्ण को रेड कलर पसंद रोता है कुछ को रैड यह कुछ uwप्रसुर्द को ग्रीग दो भी बना सकते हैं अपनी कैप या टॉपी जो है ठीक है यह हमने ब्लू कलर किया और यहां पे हमने यहां भी हमने कलर कर दिया अपनी स्टोस लो करना है करना है कलर ताके अच्छा सा कलर हो जाए जी यह हो गया आपका हाई टूपी में कलर हम कर लें। ब्लू। और ऐसे करते हैं कि शहरें देखें औरेंज कलर कैसा लग रहा है। जी ओरन्ज और ब्लू। किसमें कलर कर रहे हैं हम लोग टा टूपी टा टूप drastic जी। जी। तो यहां भी हम blue color कर लेते हैं जी क्रास देखें जरा आप page देखें page number 10 है तो यह complete हो चुका है हमारा page आपने बिल्कुल as it is ऐसे ही काम complete करना है आपने इस page को complete करना है और अगर आपके पास time हो या आप practice करना चाहते हैं तो आप next page पे कर सकते हैं ठीक है और इसको भी आपने इसी तरह करना है complete okay thank you